दोस्तों नमस्कार, यहाँ बात करते हैं हम योग आयुर्वेद स्वास्थ्य के बारे में। किस प्रकार से अपने आहार विहार को ठीक रखकर, संतुलित रखकर रोग मुक्त रहा जाए, सुखमय जीवन जिया जाए। मैं डॉक्टर मनमोहन लखेड़ा आज बात करूंगा कर्म फल के बारे में।
कर्म का फल। दोस्तों, हमारे महान पवित्र ग्रंथों में वह सब कुछ भरा पड़ा है जिसे अपनाकर हम अपना मानव जीवन को महामानव या देवत्व को प्राप्त कर सकते हैं, मानव जीवन जीने की सार्थकता सिद्ध कर सकते हैं। उस इसके लिए हमें अपने कर्मों की ओर विशेष ध्यान देना चाहिए। शास्त्र में कहा गया है, आपदा कथिता पन्था इन्द्रियाणामसंयमः तज्जयः संपदा मार्गो येनेष्टं तेन गम्यताम्। अर्थात इंद्रियों का असंयमन आपदा और दुखों का मार्ग है और उन्हें बस में रखना संपदाओं और सुखों का मार्ग है। जो तुम्हें अच्छा लगे उसी मार्ग पर चलो। शास्त्र में कहा गया है, पुण्यस्य फलम इच्छति पुष्पम नेच्छति मानवः, फलं नेच्छन्ति पापस्य पापं कुर्वन्ति यत्नतः। अर्थात मनुष्य पुण्य के फल का सुख पाना तो चाहता है किंतु पुण्य कर्म नहीं करना चाहता और पाप कर्म के फल का दुख पाना नहीं चाहता, पर पाप कर्म बड़े यत्न के साथ करता है। तो दोस्तों, मिलते हैं अपनी अगली नई वीडियो में नई नई आयुर्वेदिक योग स्वास्थ्य संबंधी जानकारियों के साथ।